हेलो दोस्तों और स्टूडेंट्स, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल, अलुलबिया। सभी को गुड़ी पड़वा की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं मैं यहाँ पर देता हूँ। और मैं आज इंट्रोड्यूस करने जा रहा हूँ आपसे एक SMART CLASS. ओके, तो सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा कि इसके लिए जो चीज़ें लगती है वो यहाँ पर है एक प्रोजेक्टर। ओके, तो यहाँ पर रखा हुआ है ये मेरा लैपटॉप और यहाँ पर ये ग्लास है जिससे मैं यहाँ पर इस मोबाइल होल्डर को लगाऊंगा। ओके, और इस लैपटॉप को जो है आपको ये प्रोजेक्टर और ये जो चीज़ है ये है portable smart board, portable smart white white screen, black screen, blue screen. आप वीडियो के अंदर आगे देखेंगे ही कि इस किस तरह से मैं इसको यहाँ पर अटैच करता हूँ और इसको अटैच करके जो है अभी हम वीडियो देखेंगे। तो welcome students and friends, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये है मेरा पोर्टेबल व्हाइट बोर्ड। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये पूरी तरह से दीवार है, सिंपल सी दीवार जो अपने घरों में होती है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं दरवाजा है, दीवार है। ओके, और यहाँ पर मैंने व्हाइट बोर्ड या फिर कोई भी पेज आप ले सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर नेक्स्ट पेज यूज करूंगा। ये ब्लैक बोर्ड भी यूज किए जाए आप कर सकते हैं। और ये है ब्लू बोर्ड। ओके, उसके बाद ये व्हाइट बोर्ड, ब्लैक बोर्ड और ये ब्लू बोर्ड। उसके बाद ये इंटरैक्टिव बोर्ड जो कि डिफॉल्ट बोर्ड आता है। आप डेस्कटॉप पर भी कुछ भी लिख सकते हैं। अब जैसे कि मैं आपको दिखा पाऊंगा, पहले यहाँ पर मैं पेन वाला फीचर लेता हूँ। ओके, और यहाँ पर ये my portable white board. Okay, मैं आसानी से यहाँ पे लिख पा रहा हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं my portable white board. मैं नेक्स्ट पेज यहाँ पर ले लेता हूँ ब्लैक, और यहाँ पर पेन का जो कलर है यहाँ से मैं चूज करूँगा और पेन का कलर यहाँ पर वाइट को मैं चूज कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर ओके ओके और यहाँ पर फिर ओके, ये वाइट। ओके, तो यहाँ पर लिखूंगा मैं my smart black board. Okay, अगर आप ब्लैक बोर्ड इस्तेमाल करना चाहते हैं ब्लैक के ऊपर व्हाइट, तो भी आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको अगर मैं रिपीट मोड में अगर मुझे प्ले करना है तो यहाँ पर मैं प्ले कर देता हूँ, जैसे कि आप देख पाएंगे my smart black board. Okay, अब मैं, मैं नेक्स्ट पेज ले लेता हूँ, ये है ब्लू बोर्ड वाला। ओके, यहाँ से मैंने पेन ले लिया, सपोज ये व्हाइट लेटर है तो यहाँ पर लिखूंगा मैं my portable blue board. Okay, अगर मुझे यहाँ पर कुछ इरेज करना है तो मैं उसको इरेज कर सकता हूँ। यहाँ पर यह इरेजर है, यहाँ पर एरिया इरेजर। अगर मुझे यहाँ से यहाँ तक इरेज करना है इजीली इसको मैं इरेज कर सकता हूँ। इसके ऊपर आप सिर्फ एक लाइन खींचिए तो ये इरेज हो जाएगा। ओके, तो इसके बाद बहुत सारे इसके अंदर फीचर्स है जो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। आप विदाउट बोर्ड चेंज किए हुए भी सिर्फ यहाँ पर नेक्स्ट पेज या प्रीवियस पेज किए आप बोर्ड चेंज कर सकते हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पर कुछ पिक्चर वाला फीचर है जिसको मैं यहाँ पर ले लेता हूँ। ओके, पहले सबसे पहले तो न्यू पेज, ब्लू पेज ले लेता हूँ। यहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं जैसे कि आप देख पा रहे हैं। बायोलॉजिकल पहले ले लेता हूँ मैं यहाँ पर, और बायोलॉजिकल के अंदर ओके ये एक प्रोकैरियोटिक सेल या बैक्टीरियल सेल है, वो यहाँ पर आ जाएंगी और इसको मैं यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकता हूँ। जैसे कि अब मैं इसको मूव भी कर सकता हूँ और पेन का इस्तेमाल करके। ओके, यहाँ पर कलर ले लेता हूँ मैं ब्लैक या फिर येलो। ओके, यहाँ पर कैलिब्रेशन का थोड़ा प्रॉब्लम है। ओके, और यहाँ पर ये ओके, बिल्कुल ये पेन ले लीजिए यहाँ से। ओके, तो ये जो स्ट्रक्चर्स है जैसे कि मैं आपको बताऊंगा डी एन ए क्रोमैटिन मटेरियल है, क्रोमोसोम्स या न्यूक्लियॉइड भी कहा जाएगा इसको, क्रोमोसोम्स। ओके, ये जो है पिलाई जो कि रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है इसका, और ये सारे जो है फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ओके, ये इसके फ्लैजेलाज है और ये बाकी जो डॉट्स देख रहे हैं आप वो है राइबोसोम्स। ओके, तो इस तरह से मैं इसको इस डायग्राम को मूव कर सकता हूँ यहाँ पर किसी भी डायरेक्शन में, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। और अदर सब्जेक्ट के पिक्चर्स भी आप यहाँ ले सकते हैं। अगर आपके डेस्कटॉप के अंदर कुछ फोटो लाइब्रेरी है तो यहाँ पर आप इमेज गैलरी के अंदर से जा सकते हैं और उसको ले सकते हैं। ओके, अब जैसे कि केमिस्ट्री के भी यहाँ पर कुछ पिक्चर्स है, जैसे कि मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर एक सौ बीस डिग्री का एंगल का वाला पिक्चर यहाँ पर है, इसको मैं मूव कर सकता हूँ और सिलेक्ट करके जो है मैं इसको माउस से, लैपटॉप के माउस से बढ़ा भी सकता हूँ।
थोड़ा सा कम कर, थोड़ा सा कम।
ओके, तो दोस्तों और एक दूसरा इंपॉर्टेंट फीचर मैं इसके अंदर का आपको बताता हूं, जैसे कि how to add pages और बोर्ड्स। आप बहुत सारे बोर्ड्स या पेजेस इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। पहले से इसे आप लिखकर जो भी आपको डेटा प्रेजेंट करना है पीपीटी प्रेजेंटेशन के मुआफिक या फिर उसके तरीके से आप इसको बना सकते हैं। और फिर आगे नेक्स्ट करते हुए जो है आप ब्लू, उसके बाद जो है ये white page, black page, blue page, okay, इस तरह से पेजेस आप यहाँ पर मैंने नाइन पेजेस टोटली लिए थे। इन पेजेस को ऐड कैसे करना है वो आपको यहाँ पर मैं बताता हूँ। यहाँ पर ये पेज वाला जो आइकॉन है इसके अंदर आप मैं ब्लैक पेज ऐड करता हूँ, फिर इसके बाद यहाँ पर इसी के अंदर जाकर फिर ब्लू पेज है, और उसके बाद यहाँ पर ये व्हाइट पेज है, उसके बाद यहाँ पर ये ब्लू पेज है। ओके, और फिर कोई भी पेन का कलर भी आप चूज कर सकते हैं। अब ये पेन है, यहाँ पर ये कलर वाला ऑप्शन है, यहाँ पर मैं suppose for example red colour ले लेता हूँ। ओके, और इसको ओके। उसके बाद मैं यहाँ पर आपको लिखता हूँ कि welcome to my smart class. Okay, so smart class या फिर SMART BOARD. अगर आपको कुछ इसमें से मिटाना है तो आप इजीली, जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पर इरेजर वाला ऑप्शन है, आप एरिया इरेजर ले लो और फिर उसके बाद ये आप इस तरह से इसको इजीली इरेज कर सकते हैं। दीवार को आपने टर्न किया है, we can turn any flat surface, not only all but wooden, कोई भी फ्लैट सरफेस हो या कोई भी आ, जो है आपके घर में ऐसी प्लेन दी, दीवार हो, तो आप उसको व्हाइट बोर्ड के अंदर, WHITE SCREEN के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको वो डिवाइस दिखाया, उस सिंपली उस डिवाइस से आप इसको किधर भी लेकर जा सकते हैं और कहां पर भी लेकर जा सकते हैं, कभी भी लेकर जा सकते हैं और आपकी क्लास आप स्टार्ट कर सकते हैं। ओके, इंपॉर्टेंट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर मैं आपको इसके अंदर का बताऊंगा। जैसे कि यहाँ पर एक डेस्कटॉप पेज है, डेस्कटॉप पेज के ऊपर भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ओके, ये इरेजर मैंने लिया था, यहाँ पर मैं पेन ले लेता हूँ। ओके, और ये लिखना शुरू। और अगर इस माउस को अगर आप क्लिक करते हैं तो कोई भी, ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों, कोई भी पीपीटी हो या पीडीएफ हो आपके टास्क बार पर या आपके डेस्कटॉप पर आप इसको ओपन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर NEET two thousand nineteen living world, okay, ये फर्स्ट चैप्टर है सपोर्ट नीट बायोलॉजी का, तो ये आप ओपन कर सकते हैं। इसको जो है आप ऐसे किधर भी मूव कर सकते हैं, यही से आप इसको फुल स्क्रीन कर सकते हैं। ओके, और जो है इस आ, किसी भी स्लाइड को आप इस तरह से स्क्रॉल भी कर सकते हैं। अब हम देखेंगे कि slide show, okay, from beginning राइट। इसको हम आगे इस तरह से फर्स्ट क्वेश्चन, ये सेकंड क्वेश्चन है, ये थर्ड क्वेश्चन। ओके, अगर मुझे कुछ यहाँ पर एक्सप्लेन करना है, biological organisation starts with, okay, यहाँ पर कहा गया है सब माइक्रोस्कोपिक मॉलिक्यूलर लेवल। ओके, सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पर पेन लेना पड़ेगा हमको, यहाँ पर ये, ये पेन का ऑप्शन है। ओके, डेस्कटॉप पेज ले ले लीजिए और उसके बाद ये पेन लिखना शुरू हो जाएगा। Okay, homeostatic mechanism operate at which level of hierarchy. अगर मुझे आपको हायरार्की हायरार्की का मतलब बताना है, जैसे कि लिस्ट वगैरह, तो भी मैं यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकता हूँ। ये चार ऑप्शन जो है, cell level, population level, ecosystem level, ये लेवल्स को मैं अलग से एक्सप्लेन कर सकता हूँ। ओके, और इस एक्सप्लेन का आंसर मैं आपको डिस्क्राइब करके दे सकता हूँ। अब इसके बाद आप माउस ले लो, फिर उसके बाद सिंपली क्लिक कीजिए। ओके, सिंपली क्लिक करने से फिफ्थ क्वेश्चन आ जाएगा, फिर इसके बाद ये सिक्स्थ क्वेश्चन, ओके, इसके बाद ये सेवेंथ वाला क्वेश्चन, ओके, इसके बाद ये एट्थ। इस तरह से हम क्वेश्चंस को एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब यहाँ पर कहा गया है who proposed phylogenetic system of classification. Okay, तो अब मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ। ये पेन ले लिया मैंने, जैसे कि हम देखा कि ये जॉर्ज एंड बेंथम है, नेचुरल बेंथम एंड हुकर जो सिस्टम है वो एंगलर और प्रांटल है।
और सही आंसर जो है।
एंगलर और प्रांटल, ये ऑप्शन सही है। तो इस तरह से हम एक्सप्लेन कर सकते हैं।
मगर अक्षर नहीं दिख रहे।
सबसे पहले तो हमको इस पेन को कैलिब्रेट करना होता है और यहाँ पर ये सेंटर में लेना है। ओके, ये ब्लैक डॉट जो है उसके बीच में अगर हम इस इसको जब सेंटर में ले लेते हैं, ओके, इस तरह से थोड़ा ब्लैक जोन के अंदर एडजस्ट होने तक थोड़ा सा,
हाथ दुखता।
ठीक है, ये सेंटर में यहाँ पर ब्लैक जोन के अंदर आया है। अब इसको ओके करके जो है मैं आगे इसको कैलिब्रेशन, पेन का कैलिब्रेशन कैसे करना है ये दिखाता हूँ आपको। ओके, इसको सिंपली यहाँ पर क्लिक कीजिए, one, second calibration point, third calibration point और ये है फोर्थ कैलिब्रेशन पॉइंट। ओके, अब सिंपली आप ड्रॉ, ये जो यहाँ पर ऐप दिया गया है इसको ओपन कीजिए और ये आपका इंटरैक्टिव बोर्ड स्टार्ट। ओके, जैसे कि आप पेज यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया वाइट पेज, उसके बाद ब्लैक पेज, उसके बाद यहाँ पर ब्लू पेज। ओके, आप कुछ भी यहाँ पर जो है पहले लिख कर रख सकते हैं और उसके बाद जो है उसको पीपीटी प्रेजेंटेशन की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके, इजीली आपकी पीपीटी भी आपको, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, माउस लेकर जो है आपका यहाँ पर पीडीएफ फाइल है, अगर कोई पीडीएफ फाइल या फिर कोई आपका ये फोल्डर है। ओके, जैसे कि यहाँ पर कुछ पीपीटीज है स्टूडेंट्स के बनाई हुई, अब मैं उसे ओपन करता हूँ। यहाँ पर इसको आप इजीली ओपन कर सकते हैं। ओके, और इसको मिनिमाइज भी आप कर सकते हैं, इसको इस तरह से मूव कर सकते हैं। ओके, या फिर स्क्रॉल, अगर कुछ आपको वर्ड का फाइल वगैरह कुछ है, अगर इसको स्क्रॉल करना है तो ये आप स्क्रॉल कर सकते हैं यहाँ पर। जैसे कि आप ये वर्ड का फाइल है, वर्ड का फाइल यहाँ पर मैं ओपन कर, और इस तरह से यहाँ पर बोर्ड बीच में है और अदरवाइज ये हम इसको इजीली इसे स्क्रॉल कर सकते हैं। ओके, इसको भी फिर मिनिमाइज कीजिए। अगर डेस्कटॉप पर आपको कुछ लिखना है तो डेस्कटॉप पर भी आप लिख सकते हैं। ओके, यहाँ पर पेन और डेस्कटॉप पेज यूज़ करना है। ओके, जैसे कि यहाँ पर है विजुअल बायोलॉजी की मेरी नई किताब यहाँ पर तैयार हो रही है, उसको भी मैं यहाँ पर आपको फ्यूचर में दिखाने वाला हूँ। और यहाँ पर कुछ ऑनलाइन लेक्चर्स हैं मेरे, जो ऑनलाइन लेक्चर्स आप माउस लीजिए और ये फोल्डर को यहाँ पर सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर जो है किंगडम एनिमेलिया पार्ट सेकेंड जो अभी भी मेरा वीडियो आया है वो यहाँ पर play हो जाएगा।
Okay, welcome students and uh, hi, nice evening to one and all present over here.
okay, इसके बाद आप Minimise कर सकते हैं इसको और इसको जो है cancel भी कर सकते हैं।
Let me tell you that we are continuing the topic which we have taken yesterday.
ओके, तो इस तरह से ये SMART BOARD, ये दीवार के ऊपर जो है पोर्टेबल स्मार्ट स्क्रीन को हमने एक लैपटॉप, प्रोजेक्टर और ये जो छोटी सी डब्बी मिलेंगी आपको, ये पोर्टेबल WHITE SCREEN के रूप में आप किसी भी दीवार के ऊपर आपका जो है लेक्चर स्टार्ट कर सकते हैं या फिर कोई भी इंफॉर्मेशन आप जो आपको देनी है वो आप दे सकते हैं। जैसे कि आप जानते हो दोस्तों, अभी फ़िलहाल जो है इर्द गिर्द सभी कोरोना का जो प्रादुर्भाव हुआ है, उसका जो है माहौल है, उसके बीच रहते हुए जो है अब नीट के स्टूडेंट्स अपना प्रिपरेशन कर रहे हैं। मैं अब कल जो गुड़ी पाड़वा है वहीं से जो है मैं इसको स्टार्ट करने वाला हूँ SMART CLASS के ऊपर। SMART BOARD से जो है मैं जो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर्स है और जो भी थियोरेटिकल जो चैप्टर्स है वो पढ़ाने वाला हूँ। जिस ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक ये वीडियो को पहुँचाओ, शेयर करो। और जो दोस्तों आज के वीडियो का में कुछ किस्सा और कुछ हिस्सा ऐसा था कि जो मोबाइल की क्लैरिटी थोड़ी सी कम थी क्योंकि अंधेरे में मैंने इसको शूट किया है, इसीलिए थोड़ी सी आपको देखने में दिक्कत हुई होगी।
तेच नाही लागत.
लेकिन कल से ही मैं इसको थोड़ा सा इसके अंदर चेंजेस और मॉडिफिकेशन करके जो है SMART CLASS आपके सामने यहाँ पर जाहिर करूँगा। और नीट एग्जामिनी जो भी नीट एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे स्टूडेंट्स है उनको घर से ही मैं टीचिंग करूँगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा जो है आप मेरे वीडियो को, अपने चैनल COMBO PRO को जो है आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोज़ को शेयर कीजिए। Thank you very much.